हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the next level में। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके लिए ssc gd के जो exam हो रहे हैं, तो अभी तक 11 फरवरी से 15 फरवरी तक जो भी exam हुए हैं तो उसमें इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जीके के जो पूछे गए हैं वो लेकर के आए हैं। इससे पहले आपको दो पार्ट इसके ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं 100-100 क्वेश्चन के, और इसमें भी जैसे जैसे हमें क्वेश्चन मिल रहा है हम कलेक्ट कर रहे हैं और आपके सामने लेकर के आ रहे हैं। तो उन्हीं क्वेश्चन को एक जगह इकट्ठा किया गया है और आपके सामने लाया गया है। अप्रॉक्स आपके सामने 100 के आसपास इसमें क्वेश्चन तो नहीं होंगे, लेकिन 70 से प्लस क्वेश्चंस हैं, इसकी गारंटी है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे, और साथ में मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा डिटेल, एक्स्ट्रा फैक्ट तो बताता ही हूं जो आपको आगे आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी मदद करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गणतंत्र दिवस 2019 के मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये थे दक्षिण अफ्रीका के प्रेसिडेंट राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। और ये जो मुख्य अतिथि बुलाने का जो रिवाज है ये पहले बार से ही चला, यानी कि जब 26 जनवरी 1950 को हमारा देश आज़ाद हुआ था उसी समय से यह चला आ रहा है। तो सबसे पहले जो हमारा पहला गणतंत्र दिवस था उसमें इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट हमारे मुख्य अतिथि थे, उनका नाम था सुकर्णो। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो आप नोट कर लें, सुकर्णो थे पहले चीफ गेस्ट 26 जनवरी 1950 को। और इसके अलावा 2018 में जो गणतंत्र दिवस हुआ था उसमें आसियान देश के 10 देशों के प्रमुख आए थे। आसियान देश में आसियान क्लब जो है, जो ग्रुप है, उसमें 10 देश हैं और दसों देशों के प्रमुख को न्योता भेजा गया था, तो ये सभी के सभी आए थे। इसके अलावा बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यह है कि अभी तक जितने भी हुए हैं तो सभी देशों में यूके और फ्रांस के जो राष्ट्र प्रमुख हैं उनको 5-5 बार बुलाया जा चुका है। सबसे ज़्यादा यूके और फ्रांस के लोगों को बुलाया गया है। तो ये आप याद रखें, हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि गणतंत्र दिवस में किस देश के राष्ट्र प्रमुख को सबसे ज़्यादा बार बुलाया गया है, तो यह है यूके और फ्रांस। चलिए आगे देखते हैं, भारत का बिस्मार्क के नाम से किसे जाना जाता है? तो यह है सरदार वल्लभ भाई पटेल। और शुरुआत से यानी कि 11 फरवरी के पहले शिफ्ट से ही सरदार वल्लभ भाई पटेल पे हर शिफ्ट में क्वेश्चन बन रहा है। कभी लौह पुरुष पूछ लिया जा रहा है, कभी बिस्मार्क पूछ लिया गया, और कभी प्रथम उप प्रधानमंत्री पूछ लिया जा रहा है। तो रिपीटेड क्वेश्चन ये लगातार सरदार वल्लभ भाई पटेल से बार बार लगातार पूछा जा रहा है। तो थोड़ी सी बातें मैं आपको और भी बता देता हूँ कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है तो ये इसमें सरदार की उपाधि शुरू से इनके पास नहीं थी, इनको सरदार की उपाधि बाद में दी गई थी। किसने दिया था? तो बारदोली सत्याग्रह में इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो वहां पर वहां की महिलाओं ने इन्हें ये उपाधि दिया था और ये महात्मा गांधी ने इन्हें दिया था, यानी कि बारदोली की महिलाओं की तरफ से महात्मा गांधी ने ये उपाधि इन्हें दिया था। और अभी इनके ऊपर एक 182 मीटर की विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति भी बनी हुई है जो कि गुजरात राज्य में है, नर्मदा नदी के तट पे बना हुआ है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ राज्यों का जो एकीकरण है वो भी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही किया था, तो ये सब चीज़ें आप याद रखें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अनुच्छेद 356 किससे संबंधित है? अनुच्छेद 356 तो कल आपके एग्जाम में शायद 352 पूछा गया था और आज यहाँ पे 356। तो उसी समय मैंने ये जो आपातकाल लगता है इसमें यहाँ पे तीन तरह के आपातकाल लगते हैं और तीनों के बारे में बताया था। तो यहाँ पे तो 356 है राष्ट्रपति शासन, इसके अलावा 352 और 360 भी है। तो 352 है जब कभी कोई बाह्य आक्रमण हो जाए, जैसे कभी दो देशों के बीच में युद्ध होता है, India Pakistan, India China, India Bangladesh, इन सब के बीच में अगर कभी युद्ध हो जाता है तो उस समय पूरे देश में लगता है अनुच्छेद 352, यानी कि बाह्य कारण से आई हुई विपत्ति के कारण जो आपातकाल लगता है। 356 है ये किसी भी राज्य में लगता है अगर वहां का शासन तंत्र फेल हो जाए। जैसे अभी जम्मू कश्मीर में वहां पे कोई मुख्यमंत्री नहीं है तो वहां पे राष्ट्रपति शासन लगा हुआ है, क्योंकि वहां पे कंट्रोल करने के लिए मुख्यमंत्री नहीं है। और उसके अलावा 360 जो है ये है वित्तीय आपातकाल। वित्तीय आपातकाल जब पैसे की तंगी आ जाती है देश में, पैसा नहीं हो पाता तो वहां पे वित्तीय आपात लगता है, जो कि आज तक हमारे देश में नहीं लगा है। आपने सुना होगा कि अभी जिम्बाब्वे या फिर वेनेजुएला, इन सब देशों में वित्तीय आपात आ गया था, वहां की पैसे की वैल्यू बहुत ज़्यादा लो हो गई थी, तो वहां पे ये आया था। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश पर्व किस गुरु के याद में मनाया जाता है? तो प्रकाश पर्व हम मनाते हैं गुरु नानक सिंह जी, यानी कि गुरु नानक देव जी के याद में। तो गुरु नानक देव जी का जो जन्म हुआ था यह 15 अप्रैल 1469 ईस्वी को तलवंडी में हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी 25 सितंबर 1539 ईस्वी को करतारपुर में, और ये दोनों ही पाकिस्तान में पड़ता है, ये भी आप याद रखें। साथ ही साथ ये सिख के पहले गुरु थे, इन्होंने ही सिख धर्म चलाया था। और ये हम 15 अप्रैल को नहीं मनाते हैं, हम ये मनाते हैं कार्तिक पूर्णिमा के दिन। उस दिन गुरु पूर्णिमा के नाम से भी उस दिन को जाना जाता है और हम उसे कार्तिक पूर्णिमा के दिन ये पर्व मनाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ईरान का संसद, ईरान के संसद को क्या कहते हैं? तो ईरान का संसद जो है मजलिस कहलाता है। और संसद से अब क्वेश्चन पूछना शुरू हो गया है, तो मैं कुछ लोकप्रिय देशों के संसद आपको बता देता हूं जो एग्जाम में बहुत बार रिपीट होते हैं। तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है जापान के संसद का नाम, जो कि डायट है। जापान का संसद है डायट। वहीं अगर हम अमेरिका के संसद की बात करें तो वहाँ का संसद है कांग्रेस। जैसे हमारे देश में कांग्रेस एक राजनीतिक पार्टी है तो वहाँ पे संसद का नाम है कांग्रेस। बांग्लादेश का संसद पूछ लिया जाता है जिसका है जातीय संसद, जातीय संसद। नेपाल का जो संसद है उसे हम कहते हैं राष्ट्रीय पंचायत। अगर हो सके तो आप एक पेन पेपर लेके बैठ जाएं और लिख लें सबको सब। पाकिस्तान का जो संसद है उसे हम नेशनल असेंबली कहते हैं और फ्रांस का जो संसद है उसे भी नेशनल असेंबली कहा जाता है। मिस्र के संसद को फेडरल असेंबली कहते हैं, मिस्र के संसद को फेडरल असेंबली, और चीन के संसद को नेशनल कांग्रेस के नाम से जाना जाता है। तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। भारत के संसद को संसद ही कहते हैं, पार्लियामेंट अंग्रेजी में, हिंदी में संसद। तो ये आप याद रखें। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, कलकत्ता शहर को किसने बसाया था? तो यह जॉब चरनॉक ने बसाया था। किसने? जॉब चरनॉक ने। तो कुछ चीजें मैं आपको और भी बता देता हूं जो कि आपसे हो सकता है पूछ लिया जाए। सिकंदर लोदी ने बसाया था आगरा शहर को, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा चुका है, सिकंदर लोदी ने। अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली को लुटियंस ने बसाया था, लुटियंस ने इसका डिजाइन तैयार किया था।
अहमदाबाद अहमद शाह अब्दाली ने बसाया था, अहमद शाह ने। वहीं अगर जयपुर की बात करें तो जयपुर को सवाई जयसिंह ने बसाया था। और एक है गोविंदपुर, इसे गुरु अर्जुन देव ने बसाया था। इंपॉर्टेंट ये सब क्वेश्चन है, आप जरूर याद रखें। अगला देखते हैं, शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो यह सासाराम में स्थित है, सासाराम में। और यही मुगल काल, क्योंकि ये मुगल काल के बीच में आए थे तो मुगल काल से संबंधित कुछ कुछ मकबरे हैं जो अगर आप याद रखें तो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट लगेगा एग्जाम में। जैसे कि सबसे पहले हम बाबर का देख लेते हैं, तो बाबर का है काबुल में, बाबर का काबुल में है। हुमायूं का दिल्ली में है, हुमायूं की मृत्यु दिल्ली में ही हुई थी और वहीं पर इसे दफनाया भी गया था। अकबर का सिकंदराबाद है और जहांगीर का कहाँ है? लाहौर, लाहौर। और औरंगजेब का दौलताबाद है, औरंगजेब का कहाँ है? दौलताबाद। और शाहजहां का है आगरा, शाहजहां की पत्नी आगरा में है तो उनके, और वहाँ भी वहीं पे उनके उसके बगल में ही इन्हें भी दफनाया गया था आगरा में। और जो मुगल वंश के आखिरी राजा थे, आखिरी शासक थे बहादुर शाह जफर द्वितीय, इनकी जो समाधि है या मकबरा है ये रंगून में है, रंगून में, बर्मा म्यांमार जिसे हम कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, वृद्ध गंगा नदी किसे कहा जाता है? किस नदी को वृद्ध गंगा या फिर बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है? तो यह है गोदावरी। गोदावरी, गोदावरी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि यह इसका जो उद्गम स्थल है यह त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियों से हुआ है, जो कि महाराष्ट्र नासिक में है, नासिक में है, नासिक महाराष्ट्र में पड़ता है। ये जो है भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है, गंगा पहली है, दूसरी यही है, और ये बाद में जाके बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है इतना गोदावरी को लेके। वहीं एक और क्वेश्चन गंगा से बनता है कि दक्षिण की गंगा किसे कहा जाता है? तो वो हम कावेरी को कहते हैं। बहुत से लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि गोदावरी को ही टिक कर देते हैं, लेकिन वो कावेरी को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये होता है प्रधानमंत्री। अब यहाँ पे आपको ये समझने वाली बात है कि मंत्री परिषद कौन सा, केंद्रीय मंत्री परिषद या राज्य मंत्री परिषद। अगर राज्य मंत्री परिषद की बात हो रही है तो वहां पे मुख्यमंत्री प्रधान होगा, और अगर हम यहाँ पे केंद्रीय मंत्री परिषद की बात कर रहे हैं तो वह प्रधानमंत्री होता है, केंद्रीय मंत्री। और अगर हम बात ऐसा करें कि मंत्री परिषद, केंद्रीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायित्व रखता है, तो वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व रखता है। और वहीं अगर हम राज्य के मंत्री परिषद की बात करें तो वो विधानसभा के प्रति उत्तरदायित्व रखता है। ये सब चीज़ें आप याद रखें, पॉलिटी में बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बन जाता है। अगला क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन है हमारा कि 1929 का कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो यह लाहौर में हुआ था, लाहौर में। और यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष बने थे। तो कांग्रेस से रिलेटेड कुछ बातें, अगर कांग्रेस आ गया है यहाँ पे गेम में तो कांग्रेस हो सकता है कि रिपीट कर दे आपके क्वेश्चंस को, तो कुछ बातें यहाँ पे मैं कर लेता हूँ। तो कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी वो 1885 ईस्वी में हुई थी और इसे स्थापना करी थी A.O. Hume ने, A.O. Hume ने। और इसका पहला जो अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष बने थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, और उस समय गवर्नर थे भारत के लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन थे। और अगर हम बात करें पहले अंग्रेज अध्यक्ष की तो वो बने थे जॉर्ज यूले, जॉर्ज यूले। और पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने थे बदरुद्दीन तैयब जी, बदरुद्दीन तैयब जी। अगर हम पहली महिला की बात करें तो ये एनी बेसेंट बनी थी, जिसे हम बसंत माता के नाम से भी जानते हैं। एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। और अगर हम पहली भारतीय महिला की बात करें तो सरोजनी नायडू बनी थी पहली भारतीय महिला अध्यक्ष। वहीं महात्मा गांधी सिर्फ एक बार ही अध्यक्ष बने थे 1924 में बेलगांव अधिवेशन के दौरान। तो ये सब चीज़ें आपको इसके बारे में जरूर याद रखनी चाहिए, एग्जाम में शायद क्वेश्चन बन जाए तो आप जरूर पेन पेपर लेके, अगर आपने नहीं नोट किया है तो एक बार फिर से बैक कर लें, शुरू से देखें, जो जो चीज़ मैंने बताया है उसे लिख लें, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। अगला देखते हैं यहाँ पे स्टैचू ऑफ यूनिटी के वास्तुकार तो राम सुतार हैं। और आपको पता होना चाहिए कि स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल की यूनिटी है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की कहाँ पर बनी गई है ये? तो गुजरात राज्य में बनाई गई है। और इसकी हाइट 182 मीटर है, जो कि विश्व रिकॉर्ड है। पूरे विश्व में इससे ऊंची मूर्ति अभी तक नहीं बनी है। और साथ ही साथ ये गुजरात के नर्मदा नदी के तट पर है। और statue of unity, unity day के दिन ही इसका इनॉग्रेशन किया गया था, यानी कि एकता दिवस के दिन। तो एकता दिवस कब पड़ता है ये आप कमेंट करके बताएंगे, जो कि वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन होता है। और वल्लभ भाई पटेल के बारे में बहुत सारी जानकारी पिछले वीडियो में भी, यानी कि फर्स्ट शिफ्ट के वीडियो में भी एक क्वेश्चन आया था, वहाँ भी आपको मैंने बताया था कि ये इन्हें सरदार की उपाधि किसने दी थी, इन्हें लौह पुरुष कहा जाता है, ये पहले प्रधानमंत्री थे। तो पिछले 3-4 शिफ्ट में से इनके क्वेश्चन बारे में, इनके बारे में पूछा जा रहा है, तो वो सब जरूर आप जानें, एक बार देख लेंगे तो आपको भी फायदा ही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला बिना इंजन का ट्रेन कौन है? तो यह है ट्रेन 18, बिना इंजन का ट्रेन है ट्रेन 18। और आपको पता होना चाहिए कि जब ये ट्रेन चलेगी तो ये भारत की सबसे रफ्तार वाली ट्रेन भी हो जाएगी। अभी वर्तमान में सबसे रफ्तार वाली ट्रेन कौन है? तो गतिमान एक्सप्रेस है। गतिमान एक्सप्रेस सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है और अभी तक इस ट्रेन का इनॉग्रेशन नहीं हुआ है। तो जब ये इनॉग्रेशन होगा इस ट्रेन का, यानी कि ट्रेन 18 का, तो ये सबसे तेज चलने वाली ट्रेन हो जाएगी। ट्रेन 18 नाम इसीलिए पड़ा है क्योंकि इसका ये जो बन रहा है तो ये 2018 में इसको बनाने का काम शुरू किया गया था। आगे देखते हैं मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी। तो मौर्य साम्राज्य की शुरुआती राजधानी जो है वो पाटलिपुत्रा में ही थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने ये अपनी राजधानी चुनी थी। और मौर्य वंश की जो है, यानी कि मौर्य साम्राज्य जो है, इसकी स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने करी थी 322 ईसा पूर्व। 322 ईसा पूर्व में इसकी स्थापना करी थी। मौर्य वंश के एक और बहुत ही महान राजा हुए थे अशोक। सबसे महान राजा अशोक ही हुए थे मौर्य वंश के। ये चंद्रगुप्त मौर्य से भी ज्यादा। चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के घनानंद को हरा के ये पदवी यहाँ पे उन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उनके पुत्र आए थे बिंदुसार, और उसके बाद यानी कि बिंदुसार के बाद उनके पुत्र बने थे अशोक। अशोक जिन्होंने कलिंग का युद्ध भी लड़ा था और बाद में उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था, ये आपको पता होना चाहिए। अशोक के शिलालेख भी हैं, अशोक ने ही सांची का स्तूप भी बनवाया था। तो बहुत चीज़ें अशोक ने करवाई हुई थी। मौर्य वंश के आखिरी राजा थे बृहद्रथ। बृहद्रथ थे मौर्य वंश के आखिरी राजा, जिसको हरा के पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी। और यहीं से ब्राह्मण साम्राज्य का ये पहला वंश था। पुष्यमित्र शुंग जो है ये ब्राह्मण साम्राज्य का पहला वंश है। ऐसा क्वेश्चन आता है कि ब्राह्मण साम्राज्य का पहला वंश कौन था, तो ये पुष्यमित्र शुंग थे। पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की थी बृहद्रथ को हरा के। और उसके बाद फिर सातवाहन वगैरह भी आए थे।
तो वो सब बात की बात है, बाकी इतना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो ये मोती मस्जिद जो है ये आगरा में है, तो इसकी स्थापना शाहजहां ने करवाई थी। एक और जानकारी आप जान लें कि एक और मोती मस्जिद है जो कि दिल्ली में है और उसकी स्थापना करवाई थी औरंगजेब ने। तो ये क्वेश्चन में जानने लायक बात होती है कि मोती मस्जिद अगर दिया हुआ है तो सबसे पहले तो आप ऑप्शन देखें, और अगर जगह का नाम दे दिया है तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, तो ध्यान रखने वाली बात है। आगे देखते हैं हम यहाँ पे कि बॉक्साइट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला भारत का राज्य कौन सा है? तो ये भारत का राज्य है कौन? उड़ीसा है। भारत का राज्य है उड़ीसा। वहीं अगर हम विश्व में बात करें तो विश्व में सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद आता है चाइना और उसके बाद आता है ब्राजील। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक किसने लिखी है? तो यह नरेंद्र मोदी ने लिखा हुआ है। किसने लिखा है? नरेंद्र मोदी। कुछ पुस्तकों का नाम मैं आपको बता रहा हूं जो कि आपको ज़्यादातर याद ही होंगे, लेकिन एक रिवीजन के तौर पर, क्योंकि एग्जाम में ये सब क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं, क्योंकि अभी आपको ALP के भी एग्जाम हुए हैं, ग्रुप डी के भी एग्जाम हुए हैं, उसके बाद RPF के भी एग्जाम चल रहे हैं, तो इन सब में इन पुस्तकों का बोलबाला रहा है, बार बार पूछा गया है। तो एक क्वेश्चन तो a century is not enough, Sourav Ganguly और गौतम भट्टाचार्य ने जो मिलकर लिखा है, तो यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछा गया था और पिछले क्वेश्चंस में भी ये पूछा गया है, पिछले एग्जाम्स में भी। उसके अलावा playing it my way, playing it my way Sachin Tendulkar की द्वारा लिखी गई आत्मकथा है। सेन वार्न की एक आत्मकथा आई है no spin, no spin Shane Warne की आत्मकथा है। संजय मांजरेकर ने भी अपनी आत्मकथा लिखी थी, ये था इनका था इम्परफेक्ट, इम्परफेक्ट याद नाम रखें। फिर सानिया मिर्जा का भी एक आत्मकथा आया था ace against the odds, ace against the odds. फिर मारिया शारापोवा, मारिया शारापोवा जो कि उन्होंने कमबैक इस बार किया है, जो ड्रग लेने के लिए उन्हें बैन कर दिया गया था 12 या 15 महीनों के लिए, उसके बाद जब इन्होंने कमबैक किया तो उन्होंने भी एक पुस्तक लॉन्च करी, unstoppable my life so far, unstoppable my life so far by Maria Sharapova. उसके अलावा लक्ष्मण ने भी एक पुस्तक लिखी हुई है 281 एंड बियॉन्ड। तो कुछ चीज़ें ये सब हैं, आप याद रखें क्योंकि ये क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं, क्योंकि पॉपुलर व्यक्तियों ने ये लिखे हुए हैं तो एग्जाम में पूछ लिया जाता है। चलिए आगे देखते हैं हम, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, मैग्नस कार्लसन किस खेल से संबंधित हैं? तो मैग्नस कार्लसन आप देख पा रहे हैं कि अब ये विश्व लेवल के जो अच्छे अच्छे खिलाड़ी हैं उनके बारे में पूछ रहा है। तो मैग्नस कार्लसन आपको पता होना चाहिए चेस से संबंधित है और ये वर्तमान में अभी चेस के चैंपियन हैं और पिछले 5 सालों से ये चेस के चैंपियन हैं, यानी कि 2013 में इन्होंने पहली बार विश्वनाथन आनंद को हरा के चेस चैंपियनशिप जीती थी और तब से लेके अभी तक ये लगातार बने हुए हैं चेस चैंपियन। वहीं कुछ और खिलाड़ियों के नाम मैं आपको बता देता हूं, अगर एग्जाम में वो पूछ लिए जाएं तो आपको जानकारी होनी चाहिए।
मैग्नस कार्लसन नॉर्वे देश से है। मैग्नस कार्लसन कहाँ से है? नॉर्वे। और नॉर्वे की राजधानी क्या है, आप ये कमेंट करके बताएं, नॉर्वे की राजधानी। वहीं एक और खिलाड़ी हैं कैरोलिना मरीन। कैरोलिना मरीन 2016 के ओलंपिक्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था और ये स्पेन देश की हैं, बैडमिंटन खेलती हैं। उसके बाद एक और खिलाड़ी हैं नोजुमी ओकुहारा, और अभी ये भी बैडमिंटन से ही हैं, जापान देश से हैं। और अभी जो मास्टर टूर्नामेंट्स चल रहा था तो उसमें इन्होंने भी बहुत बार पीवी सिंधु को और साइना नेहवाल को हराया है, तो इनका नाम भी हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। मारिया शारापोवा टेनिस खेलती हैं, रूस देश से संबंधित हैं। उसके अलावा कैरोलिना वोजनियाकी, और कैरोलिना वोजनियाकी पिछले साल जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था 2018 में, उसमें इन्होंने जीता था टेनिस का। सिमोना हालेप, सिमोना हालेप रोमानिया देश की हैं और ये भी टेनिस से संबंधित हैं। एंजेलिक कर्बर, ये भी आपको टेनिस से संबंधित है, पिछली बार का फ्रेंच ओपन इन्होंने ही जीता था। सिमोना हालेप ने, मुझे याद नहीं, इन्होंने भी ग्रैंड स्लैम ही जीता था। उसके बाद एक और नाम आप जो महिलाओं का याद रखें, नओमी अशोका। नओमी अशोका ये जापान की खिलाड़ी हैं, टेनिस खेलती हैं और इस बार का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन 2019 हुआ है ये तो इन्होंने ही जीता है। इससे पिछला जो यूएस ओपन हुआ था वो भी इन्होंने ही जीता था। इसके अलावा नोवाक जोकोविच आपको पता ही होगा, ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। रोजर फेडरर टेनिस से संबंधित है। राफेल नडाल जो इस बार फाइनल में हार गए, ये भी कहाँ से हैं? टेनिस ही खेलते हैं। तो ये सब जानकारी आपको, नाम आपको याद रखना चाहिए, बहुत बार पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है? मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है? तो ई श्रीधरन को मेट्रो मैन के नाम से जाना जाता है। एशियन पैरालंपिक्स गेम का शुभंकर क्या था? तो ये गेम कब हुआ था? 2018 में ही हुआ था, 2018 में ही हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? तो ये इंडोनेशिया में हुआ था। इंडोनेशिया में एशियन गेम्स हुए थे इंडोनेशिया में, वहीं पे क्या हुए थे? वहीं पे हुए थे पैरालंपिक्स गेम, जो कि दिव्यांग लोगों के लिए होता है, स्पेशली एबल्ड लोगों के लिए होता है। इसका था शुभंकर था मोमो। मोमो था, मोमो जो खाने वाला मोमो है वो नहीं, एक पक्षी था जिसका नाम दिया गया था मोमो। वहीं हम बात करें यहाँ पे कि इसमें जो भारत ने पार्टिसिपेट किया था तो भारत किस स्थान पे फिनिश करा था? तो भारत ने 9वां स्थान पे फिनिश करा था 72 मेडल के साथ। कुल 72 मेडल भारत ने जीते थे, जिसमें से 15 गोल्ड थे और 24 सिल्वर थे और 33 ब्रॉन्ज थे। तो ये आपको इतना याद ना भी रखें, लेकिन याद रखें कि 9वें स्थान पे भारत ने फिनिश किया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है आगे। नेक्स्ट है, FIFA player of the year किसे दिया गया? फीफा यानी कि फुटबॉल का जो हेड है, जैसे कि क्रिकेट का है आईसीसी, वैसे ही फुटबॉल का है फीफा। तो इसका हेड जो इसका जो है प्लेयर ऑफ the year, यानी कि वर्ष 2018 का प्लेयर ऑफ the year खिताब किसे दिया गया? तो यह दिया गया लुका मॉड्रिक को, लुका मॉड्रिक को। और ये क्रोएशिया के प्लेयर हैं, क्रोएशिया के प्लेयर हैं। और एक और बात, फीफा वर्ल्ड कप के बारे में भी आपको ये पता होना चाहिए कि ये कब कहाँ हुआ था, कौन जीता था। तो थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ कि ये जो खिताब है यानी कि फीफा वर्ल्ड कप जो हुआ था, ये रूस में हुआ था और फ्रांस जीता था क्रोएशिया को हरा के। और FIFA player of the year जो ये पुरस्कार है ये जो मिला है लुका मॉड्रिक को इस बार, ये पिछले कम से कम 10 सालों की अगर मैं बात कहूं तो ये सिर्फ रोनाल्डो और मेसी के बीच ही शेयर हो रहा था, या तो रोनाल्डो को मिलता था या तो मेसी को मिलता था। इन दोनों के अलावा ये तीसरे ऐसे प्लेयर बने हैं पिछले 8 से 10 सालों में जिन्हें ये खिताब मिला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांडवानी लोक नृत्य किस राज्य का है? तो यह छत्तीसगढ़ का है, पांडवानी छत्तीसगढ़ का है। <coughs> सॉरी दोस्तों, तो पांडवानी छत्तीसगढ़ का है। तो आपको इसमें हमने एक वीडियो भी बनाया हुआ है कि पांडवानी नृत्य, साथ ही जितने भी राज्य हैं सभी के लोक नृत्य, तो आप वो वीडियो देखें, ट्रिक से बताया गया। जैसे इसके लिए ट्रिक मैं आपको बता देता हूं, जैसा कि उस वीडियो में बताया गया है कि पांडवानी से आपको पांडव याद आते हैं और छत्तीसगढ़ से ये ऐसा है कि पांडव जो है महाभारत में सभी के जितने भी लोग थे उन सभी के साथ पांडव का 36 का आंकड़ा हो गया था। 36 का यानी कि दुश्मनी चल रहा था, 36 का आंकड़ा होना यानी कि दुश्मनी होना, तो पांडवों का सबके साथ 36 का आंकड़ा था, तो वही हो गया छत्तीसगढ़। अगला देखते हैं, 73वां संविधान संशोधन में क्या जोड़ा गया था? तो इसमें 11वीं अनुसूची को जोड़ा गया था। अब 11वीं अनुसूची क्या है? तो 11वीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है। पंचायती राज यानी कि पंचायत से संबंधित है ये। और इसके लिए इसमें कुल 29 विषय दिए गए थे। कितने विषय दिए गए थे? 29। वहीं इसके बाद हमारे संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो कुल 12 अनुसूची हैं। तो 11 ये हो गया, तो 12वां अनुसूची क्या था? तो 12वां अनुसूची था म्युनिसिपैलिटी कॉर्पोरेशन से, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। 11वां था गांव से और 12वां था शहर से। ये आपको पता होना चाहिए। जब संविधान बना था शुरू में तो उसमें कुल 8 अनुसूची शुरू में थी, बाद में 4 जोड़े गए। 11 हो गया गाँव से, 12 हो गया शहर से, यानी कि 12 म्युनिसिपैलिटी कॉर्पोरेशन। 10 में था दल बदल कानून, और 9 में क्या था ये मुझे तो अभी याद नहीं आ रहा है। 8 में भाषा को लेके बातें कही गई थी। तो ये सब है। अगर आपको पता है कि 9th number अनुसूची में क्या था तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न हम। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का चिन्ह क्या है? तो ये हंसिया और हथौड़ा है। ये कोई खास क्वेश्चन नहीं है, इक्का दुक्का एग्जाम में ये रेलवे का ट्रेंड पकड़ लिया है। किसी जमाने में रेलवे में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते थे और ये भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का पूछ लिया है यहाँ पे। तो हंसिया और हथौड़ा है। तो चलिए इसमें कुछ ज़्यादा डिटेल हम नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एलपीजी में कौन सी गैस भरी जाती है? तो इसमें ब्यूटेन और प्रोपेन भरा जाता है। और मैंने आपको पहले भी इसका ट्रिक बताया हुआ था कि एलपीजी के बढ़ते हुए दामों को देखकर मेरा बीपी बढ़ गया है, मेरा बीपी बढ़ गया। बीपी यानी कि बी से ब्यूटेन और पी से प्रोपेन। एलपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो liquefied petroleum gas, liquefied petroleum gas. वहीं एक और इस तरह का होता है सीएनजी। सीएनजी वो क्या होता है? Compressed natural gas, compressed natural gas, जो जिससे हम ईंधन के तौर पे यूज करते हैं गाड़ियों में चलाने के लिए। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपने यहाँ पे देखा होगा, या फिर अगर आप मुंबई में रहते हैं तो आपने वहाँ पे देखा होगा कि सीएनजी से गाड़ियाँ चलती हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें सीएनजी में कौन कौन सी गैस होती है, तो एलपीजी पूछा है तो हो सकता है सीएनजी में पूछ लिया जाए। तो आपको मैं इसके लिए भी एक अच्छा सा ट्रिक बता देता हूं कि सीएनजी से क्या चलती है, गाड़ियां चलती है। और गाड़ियों को चलने के लिए मैप की जरूरत होती है। किसकी? मैप। क्योंकि अगर आप गाड़ी से कहीं जा रहे हो तो आप सीधे गूगल मैप खोलते हो, गूगल मैप से देखोगे कहाँ जाना है। तो मैप का स्पेलिंग क्या होता है? मैप का स्पेलिंग होता है MAP।
यानी कि एम से क्या होगा मीथेन, ए से एथेन, पी से प्रोपेन, मीथेन एथेन प्रोपेन। और सबसे ज्यादा मात्रा में पूछा जाए तो मीथेन ही उसमें होता है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किन शहरों को जोड़ती है? तो ये जो है ये भारत के मुख्य 4 शहरों को जोड़ती है, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता। अगर आप भारत का नक्शा बनाएं तो इस तरह से भारत का नक्शा बनता है। तो दिल्ली यहाँ पे पड़ जाता है, उसके बाद कोलकाता यहाँ पे पड़ जाता है, मुंबई यहाँ पे पड़ जाता है और चेन्नई यहाँ पे पड़ता है। इन सबको जो जोड़ता है तो यही हो गया स्वर्णिम चतुर्भुज योजना, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए हम देखते हैं आगे। वहीं हम एक बात स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के बारे में थोड़ी सी बातें मैं आपको बता दूं कि स्वर्णिम चतुर्भुज योजना जो है इसकी शुरुआत वर्ष 2001 में की गई थी और उस समय हमारे प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, जिनकी मृत्यु हो चुकी है और उनको भारत रत्न से भी नवाजा जा चुका है। और अभी वर्तमान में स्वर्णिम चतुर्भुज योजना की कुल लंबाई 5841 किलोमीटर के आसपास है, इतना आप जरूर याद रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मान बुकर प्राइज किसे दिया गया है वर्ष 2018 का? तो ये एना बर्न्स को दिया गया है। किसे दिया गया है? एना बर्न्स को। मान बुकर प्राइज साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, पुस्तक लिखने पे, नॉवल लिखने पे दिया जाता है। तो एना बर्न्स ने कौन सी पुस्तक लिख दी थी? तो इन्होंने लिखी थी मिल्क मैन, मिल्क मैन, ये आप याद रखें। मान बुकर से मिलता जुलता एक और पुरस्कार है Man Booker International Prize, Man Booker International Prize. तो 2018 में वो भी दिया गया और वो मिला है ओल्गा टोकार्जुक को, ओल्गा टोकार्जुक को फ्लाइट्स के लिए। किसके लिए? फ्लाइट्स के लिए। वहीं अगर हम बात करें मान बुकर के बारे में थोड़ी सी बात, क्योंकि 2018 में एक और मान बुकर प्राइज दिया गया है, तो वो किस लिए दिया गया है वो बताना ज़्यादा जरूरी है आपको, ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाए। तो इसकी जो शुरुआत है, मान बुकर प्राइज की शुरुआत 1969 में की गई थी और वर्ष 2018 में इसने अपने 50 साल पूरे कर लिए। इस खुशी में गोल्डन मान बुकर प्राइज दिया गया, यानी कि 50 साल पूरा होने की खुशी में पिछले 50 सालों में जिन्होंने भी मान बुकर प्राइज जीता है तो उन सभी में सबसे बेस्ट पुस्तक कौन थी, उस पुस्तक को सम्मानित किया गया और उसे गोल्डन मान बुकर प्राइज के नाम से जाना गया। तो ये खिताब किसे मिला था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अगले बहुत सालों तक आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये मिला था माइकल ओंडाटजे को, माइकल ओंडाटजे को। इन्होंने पुस्तक लिखी थी the English patient और ये 1992 में लिखी थी, इन्होंने 1992 में लिखी थी। उस समय तो इन्हें मान बुकर प्राइज मिला ही था और फिर से इन्हें 2018 में मान बुकर गोल्डन प्राइज मिल गया, गोल्डन मान बुकर प्राइज। तो आपको ये समझना चाहिए कि क्या इसमें अभी तक किसी भारतीय ने कोई खिताब नहीं जीता है मान बुकर प्राइज? तो जीता है, अरुंधति रॉय ने जीता है। उनकी एक पुस्तक थी the God of Small Things, उन्होंने ही यह खिताब जीता हुआ 1997 में उन्होंने पुस्तक लिखी थी और उसके लिए उन्हें मिल गया था ये प्राइज। वो पहली भारतीय थी, पहली भारतीय महिला, दोनों ही यही बनी थी। तो क्या ये पहली भारतीय थी? तो ये वैसे तो अगर भारतीय की बात करें तो ये पहली भारतीय ही थी, लेकिन अगर हम भारतीय मूल के लोगों की बात करें तो उस मामले में ये दूसरे नंबर पे आ जाती हैं, क्योंकि VS Naipaul जो कि भारतीय मूल के थे, NRI थे, इनको पहले ही ये खिताब मिल चुका था।
तीसरा या चौथा ही खिताब था मान बुकर का जो वीएस नाइपॉल को मिल गया था। वो त्रिनिदाद एंड टोबैगो के रहने वाले थे। तो इतनी जानकारी आपको काफी होगी। चलिए देखते हैं हम आगे अगला क्वेश्चन। एड्स किस बीमारी से फैलती है? एड्स वायरस से फैलती है। किससे फैलती है? वायरस से, HIV virus से फैलती है। और इसके लिए टेस्ट कौन सी होती है? एलिसा टेस्ट होती है, एलिसा। तो इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बहुत डिटेल में जानकारी बताई थी, तो फिर से बताने की कोई खास आवश्यकता है नहीं। नेक्स्ट देखते हैं हम, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो ये मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने की थी। कब करी थी? तो 9 जनवरी 1923 को, 9 जनवरी 1923 को। चलिए आगे देखते हैं, संविधान को कब अपनाया गया था? 26 जनवरी 1950। <coughs> सॉरी, संविधान को कब अपनाया गया था? 26 जनवरी 1950 को। और इसी कारण से हम 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। और आज सुबह आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि पहला जो 26 जनवरी मनाया गया था, गणतंत्र दिवस मनाया गया था, नहीं, ये आपको 2018 का गणतंत्र दिवस के बारे में पूछा गया था कि हमारा चीफ गेस्ट कौन था 2019 में, सॉरी 2019 में चीफ गेस्ट कौन थे हमारे? तो सिरिल रामाफोसा थे। तो मैंने आपको उसमें बताया था कि पहला जो हमारा हुआ था उसमें सुकर्णो हमारे चीफ गेस्ट बने थे। सुकर्णो इंडोनेशिया के सीएम, सॉरी इंडोनेशिया के वो प्रेसिडेंट थे। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही एग्जाम एनालिसिस वीडियो लाते रहते हैं, साथ ही साथ एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट वीडियोस भी जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका एग्जाम खत्म हो गया है तो आप हमें जरूर कमेंट करें कि आपका आगे और किस चीज़ का एग्जाम है, तो मैं उन चीज़ों के लिए भी आपको वीडियो प्रोवाइड करूंगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपका आगे एग्जाम है, अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है, तो आप हमें अपना जो क्वेश्चन एग्जाम देने के बाद है इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, ताकि हम आपके क्वेश्चन को अपने वीडियो में इंक्लूड करें और आगे आने वाले बच्चों की मदद कर सकें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, लेता हूँ आपसे विदा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।